हेलो स्टूडेंट्स, मैं deshmukh singh आज डिस्कनेक्शन अप्रोच की इस क्लास में हम बात कर रहे हैं Synthon और synthetic equivalent के बारे में। लास्ट वीडियोज में हमने डिस्कनेक्शन अप्रोच की बेसिक टर्मिनोलॉजी के बारे में देखा था, जहां पर हमने ये अध्ययन किया था कि टारगेट मॉलिक्यूल क्या होता है, Synthon क्या होते हैं, synthetic equivalent क्या होते हैं, डिस्कनेक्शन क्या होता है, रेट्रोसिंथेटिक एनालिसिस क्या होता है, एफजीआई क्या होता है, एफजीए क्या होता है, इसके बारे में हमने देखा था। अब उसी टर्मिनोलॉजी को हम डिटेल में देख रहे हैं। तो देखिए, आपके एग्जाम में Synthon और synthetic equivalent से रिलेटेड एक शॉर्ट नोट आता है। जब हम बात करें Synthon की, तो हम ऐसे डिफाइन कर सकते हैं कि ऐसे फ्रेगमेंट जो कि जनरली एनायन और कैटायन होते हैं और हमको डिस्कनेक्शन के थ्रू ऑब्टेन होते हैं, या तो वो होंगे एनायन या कैटायन होंगे। और डिस्कनेक्शन जब हम किसी बॉन्ड का क्लीवेज करते हैं, चूँकि बॉन्ड दो एटम्स के बीच का फोर्स ऑफ अट्रैक्शन है, जब भी हम बॉन्ड को तोड़ेंगे तो जिस एटम की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ज़्यादा होगी उसके ऊपर नेगेटिव चार्ज, और जिसकी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी उसके कंपेयर में कम होती है उसके ऊपर पॉजिटिव चार्ज आ जाता है। तो एक तरफ हमारे पास कैटायन बन जाता है और एक तरफ हमारे पास एनायन बन जाता है। तो मैंने यहाँ पर डेफिनेशन में लिखा है an idealised fragment generally a cation और anion resulting from a disconnection. That means disconnection की प्रोसेस के थ्रू जब हम किसी भी दो एटम्स के बीच के बॉन्ड को क्लीव करते हैं, तोड़ते हैं, डिस्कनेक्ट करते हैं, तो उसके बाद बने हुए फ्रेगमेंट या आयन जो जनरली कैटायन और एनायन होते हैं, कैटायन एंड एनायन होते हैं, वो हमारे कहलाते हैं Synthon। अब हम बात करें synthetic equivalent की, तो ये synthetic equivalent जो होते हैं वो उन्हीं Synthon के मॉडिफाइड फॉर्म होते हैं। दैट मीन्स synthetic equivalent हमारे एक्चुअल केमिकल कंपाउंड होते हैं, जिन्हें हम बोल सकते हैं रीजेंट। एक्चुअल केमिकल कंपाउंड और reagent is called synthetic equivalent, जो कि फंक्शन ऑफ Synthon की तरह वर्क करते हैं।
इसका मतलब यह हुआ कि जैसे ही हम किसी भी दो एटम्स के बीच के बॉन्ड को डिस्कनेक्ट कर रहे हैं, सबसे पहले हम बॉन्ड को डिस्कनेक्ट करेंगे तो हमको कैटायन और एनायन के रूप में Synthon ऑब्टेन होते हैं। चूँकि Synthon हमारे पास लेबोरेटरीज में या मार्केट में डायरेक्टली अवेलेबल नहीं होते, रीजेंट की फॉर्म में अवेलेबल होते हैं, इसलिए वो Synthon का फंक्शन करने वाले ऐसे रीजेंट या एक्चुअल केमिकल कंपाउंड ही हमारे synthetic equivalent कहलाते हैं। ये हमको लेबोरेटरीज में इजी गोइंग अवेलेबल हो जाते हैं। अब हम नीचे बात कर रहे हैं कुछ Synthon और synthetic equivalents के एग्जाम्पल की। तो मैंने यहाँ देखा है common examples of some synthon and their synthetic equivalent. तो यहाँ से यदि हम देखें तो क्या-क्या एग्जाम्पल हमारे पास हो सकते हैं। तो एक तरफ मैंने लिया है Synthon और दूसरी तरफ मैंने पॉसिबल उसके synthetic equivalent जो अपने पास इजी गोइंग अवेलेबल हो सकते हैं, अब वो मैंने आपको यहाँ शो किए हैं। कॉमन एग्जाम्पल्स हैं। ऐसा नहीं है कि जो Synthon मैंने, जिस Synthon का मैंने synthetic equivalent जो लिखा है वही होगा, उसके अलावा और कोई ऑप्शन नहीं हो सकता, डिफरेंट और भी ऑप्शन हो सकते हैं। पहले यदि हम बात कर रहे हैं कि मान लीजिए पहला एग्जाम्पल है, मैंने कहा है कि यदि कहीं से आपका आर प्लस बन रहा है, आर प्लस आपका ऑब्टेन हो रहा है Synthon के रूप में, तो उसके synthetic equivalent क्या हो सकते हैं। यहाँ पर synthetic equivalent का मतलब हम इसको न्यूट्रल कंपाउंड के रूप में, एक्चुअल रीजेंट के रूप में यदि चेंज करना चाहें तो यहाँ पर हम कोई भी लीविंग ग्रुप जोड़ सकते हैं आर एल, और ये लीविंग ग्रुप जो है वो कोई अच्छा लीविंग ग्रुप हो सकता है, जैसे सी एल हो सकता है जिसके ऊपर नेगेटिव चार्ज हो, क्योंकि नेगेटिव और पॉजिटिव के बीच में क्या बन जाएगा यहाँ बॉन्ड, इसके ऊपर नेगेटिव चार्ज होगा और यहाँ से आपका बन जाएगा बॉन्ड। ठीक है, तो लीविंग ग्रुप सी एल हो सकता है, बी आर हो सकता है, आई हो सकता है, टॉयसाइलेट हो सकता है, ब्रोसाइलेट हो सकता है, ओ टी एस लिखा है, ओ बी एस लिखा है। तो जब भी आपके पास सिंपल कार्बोकैटायन की कोई चेन हो तो इसका synthetic equivalent आप उसे किस में कन्वर्ट करके बना सकते हैं, उसके ऊपर कोई बेटर लीविंग ग्रुप जोड़ सकते हैं। C L, B R, I में बेटर लीविंग ग्रुप एबिलिटी होती है। और यदि हेलोजेंस की लीविंग ग्रुप एबिलिटी की बात करें तो आयोडीन की लीविंग ग्रुप एबिलिटी ज़्यादा होती है, किससे, ब्रोमीन से। ब्रोमीन की ज़्यादा होती है क्लोरीन से। और उसका रीज़न क्या है उसका रीजन होता है कि आयोडीन का साइज़ बड़ा है और जब यह कार्बन के साथ यहाँ पर बॉन्ड बनाएगा तो दोनों के बीच में साइज़ का डिफरेंस होगा और जितना ज़्यादा साइज़ का डिफरेंस होगा, एक का छोटा आकार और एक का बड़ा आकार, परफेक्ट ओवरलैपिंग नहीं होगी, बॉन्ड उतना ही वीक बनेगा, तो लीविंग ग्रुप एबिलिटी उतनी ही ज़्यादा होगी। इसलिए हम बोलते हैं कि आयोडीन में लीविंग ग्रुप एबिलिटी ब्रोमीन के कंपैरिजन में, क्योंकि आयोडीन का साइज़ ज़्यादा है और ब्रोमीन, ब्रोमीन की लीविंग ग्रुप एबिलिटी क्लोरीन से ज़्यादा है और क्लोरीन की लीविंग ग्रुप एबिलिटी फ्लोरीन से ज़्यादा है। दूसरे, हम यदि कार्ब एनायन की बात कर रहे हैं, यदि हमारे पास कहीं कार्ब एनायन Synthon के रूप में फॉर्म हो रहा है तो हम उसका synthetic equivalent कोई भी ऑर्गेनोमेटेलिक कंपाउंड बना सकते हैं। ऑर्गेनोमेटेलिक कंपाउंड के रूप में आप जानते हो कि जो भी हमारे ऑर्गेनोमेटेलिक कंपाउंड होते हैं वहाँ जो भी एल्किल ग्रुप होता है उसके ऊपर नेगेटिव चार्ज होता है और जो भी धातु होती है उसके ऊपर पॉजिटिव चार्ज होता है। तो यहाँ पर जब कार्ब एनायन हमारा Synthon के रूप में ऑब्टेन होता है तो synthetic equivalent में हम कोई भी ऑर्गेनोमेटेलिक कंपाउंड का यूज कर सकते हैं, चाहे वो मैग्नीशियम का हो, ग्रिग्नार्ड रिजेंट हो, लिथियम का हो, एल्किल लिथियम हो, कॉपर का हो तो हम उसे जिलमान रिजेंट बोलते हैं, आर टू सी डी भी हम बोल सकते हैं, आर टू जेड एन इसे हम फ्रैंकलैंड रिजेंट बोल सकते हैं। तो जब भी हमारे पास कार्ब एनायन ऑब्टेन हो रहा हो Synthon के रूप में तो हम उसका synthetic equivalent क्या बना सकते हैं, कोई भी ऑर्गेनोमेटेलिक कंपाउंड जिसमें चाहे lithium, cadmium, zinc, copper, magnesium, कोई भी हम मेटल का यूज कर सकते हैं। नेक्स्ट हम बात करें थर्ड नंबर की, जब आपके पास Synthon के रूप में इस तरीके का कैटायन आपके पास हो तो उसका synthetic equivalent कीटोन होता है। अब बात ये आती है बना कैसे है, तो देखिए ऑक्सीजन यहाँ पर जो ऑक्सीजन है, ये जो ऑक्सीजन जुड़ा हुआ है ऑक्सीजन, ये यहाँ पर लोन पेयर देता है इस बॉन्ड को और ऑक्सीजन के ऊपर आ जाता है पॉजिटिव चार्ज और यहाँ से निकाल देता है ये H plus को बाहर, और H plus बाहर निकलने की वजह से ये किसमें कन्वर्ट हो जाता है, जैसे ही ऑक्सीजन के पास पॉजिटिव चार्ज आता है इलेक्ट्रोनेगेटिविटी बढ़ जाती है। यदि इस पर H हाइड्रोजन प्रेजेंट होता है तो ये हाइड्रोजन से इलेक्ट्रॉन लेकर के उसको H plus के रूप में निकाल देता है और खुद का ऑक्सीजन के ऊपर जो पॉजिटिव चार्ज है उसको ख़त्म कर देता है। तो इस तरीके का जब थर्ड नंबर का आपके पास Synthon यदि कहीं ऑब्टेन हो रहा हो तो आपको synthetic equivalent के रूप में वहाँ कीटोन बनाना होगा। किस तरीके से वो कीटोन बनेगा वो मैं आपको बता चुका हूँ। आप यहाँ से इसको ऐसे देख सकते हैं कि मान लीजिए आपने ये लिया OH और यहाँ से ये बॉन्ड बना हुआ था, ये लोन पेयर जैसे ही यहाँ पर आएंगे ऑक्सीजन के ऊपर पॉजिटिव चार्ज आएगा, इसकी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी बढ़ेगी, ये H plus को बाहर निकाल देगा और यहाँ पर क्या बन जाएगा, डबल बॉन्ड तो पहले से बन गया है, ठीक है, ऐसे। अब यदि हमारे पास हम बात करें नंबर चार की और इस तरीके का Synthon यदि हमारे पास अवेलेबल होता है तो देखिए इस समय आपको synthetic equivalent के रूप में एपॉक्साइड बनाना होता है। वो कैसे बना है एपॉक्साइड? देखिए यहाँ पर ऑक्सीजन जो जुड़ा हुआ है इसका एनजीपी लगता है। एनजीपी लगेगा तो ये पॉजिटिव चार्ज जैसे यहाँ पर था, ये पॉजिटिव था, तो यहाँ से इसका एनजीपी यहाँ पर लगेगा इस तरीके से, ठीक है। और यहाँ बॉन्ड बनाएगा, ऑक्सीजन पर पॉजिटिव चार्ज आएगा, वो H plus बाहर निकालेगा, एनजीपी ऑपरेट होगा, neighbouring group participation. Adjacent carbon पर नहीं, उससे अगले वाले कार्बन पर यदि पॉजिटिव चार्ज हो जिस पर OH जुड़ा हुआ है तो आपको synthetic equivalent के रूप में हमेशा एपॉक्साइड बनाना है, वहाँ पर एनजीपी ऑपरेट होता है और वो ऑक्सीजन एनजीपी का वर्क करते अपने लोन पेयर से एनजीपी में पार्टिसिपेट करता है और H plus बाहर निकलता है और एपॉक्साइड का फॉर्मेशन होता है, ठीक है। अगर हम बात करें नंबर पाँच के, के तरीके के Synthon की, तो वहाँ आप देखेंगे कि यहाँ पर कोई कार्बोनिल डेरिवेटिव है और कैटायन भी यहाँ पर है। कार्बोनिल कार्बन मतलब बीटा कार्बन पर, कार्बोनिल के रेस्पेक्ट में कार्बन अल्फा है, इससे अगला कार्बन बीटा है। जब पॉजिटिव चार्ज हो, ऐसा Synthon आपके पास है, तो यहाँ से इसके अल्फा कार्बन से क्या निकलती है, हाइड्रोजन निकल जाती है H plus के रूप में। जैसे कार्बोनिल कार्बन है, इससे जुड़ा हुआ अगला कार्बन अल्फा कार्बन है और उससे अगला जुड़ा हुआ कार्बन बीटा कार्बन है। और यहाँ पर जब C H two plus present है तो इस कार्बन से H plus बाहर निकलती है इस तरीके से। यहाँ बॉन्ड इधर प्लस होता है और यहाँ से ये H plus बाहर निकल रहा है तो यहाँ ये माइनस छोड़ के जाता है, प्लस और माइनस के बीच में बन जाता है बॉन्ड। इस तरीके से यहाँ बन जाएगा डबल बॉन्ड। तो नंबर पाँच का जो synthetic equivalent होगा वो आएगा आपका कोई डबल बॉन्ड, ठीक है। Alpha beta unsaturated carbonyl compound बन जाएगा यदि इस तरीके का Synthon हो। That means carbonyl carbon के बीटा पोजीशन पर यदि H plus sorry carbocation हो तो alpha beta unsaturated carbonyl compound आपके synthetic equivalent के रूप में ऑब्टेन होते हैं। अब हम बात करते हैं नंबर सिक्स की कि अगर माइनस दिया हुआ हो, अल्फा कार्बन पर माइनस हो उस कार्बोनिल के पर, तो आपको synthetic equivalent के रूप में देखिए यहाँ पर क्या काम में लेंगे, सी एच टू माइनस है तो सी एच टू माइनस पर यहाँ क्या काम में लेंगे, सी एच टू माइनस पर प्लस काम में लेंगे। प्लस के रूप में या तो आप H plus काम में ले सकते हो तो सी एच थ्री बन जाएगा, देखिए कीटोन बन गया है यहाँ। या आप इस सी एच टू माइनस पर क्या जोड़ सकते हो, मैंने जोड़ा है C double O E T, ठीक है, और इस C double O E T के ऊपर आपको पता है क्या होगा, पॉजिटिव चार्ज होगा, तो नेगेटिव और पॉजिटिव के बीच में बॉन्ड बन जाएगा, तो उसका synthetic equivalent होगा ये। ठीक है, यदि हम बात करें नंबर सात की, यदि इस तरीके का Synthon आपके पास होता है जैसा मैंने नंबर सेवन पर दिखाया है, तो उसके synthetic equivalent के रूप में सी एच टू माइनस है, यहाँ पर एच प्लस जोड़ देंगे तो synthetic equivalent हमारा बन जाएगा ये। ठीक है, और यदि हम क्या जोड़ देंगे, C H two C double O E T जोड़ देंगे, जो मैं अभी बता रहा था, सी एच टू माइनस आपके पास है ही यहाँ, तो यहाँ से आपने क्या जोड़ा है, C double O E T, इधर एच होगा ही होगा, तो ये हम कह सकते हैं C H O O E T group जब हम जोड़ देंगे तो हमारा synthetic equivalent बन जाएगा ये। ठीक है, नेक्स्ट हम बात करते हैं नंबर आठ की। यदि हमारे पास synthetic equivalent इसका चाहिए हमें और Synthon हो हमारा इस तरीके का जो आपको नंबर एट पर दिखाई दे रहा है, तो देखिए इसका synthetic equivalent होगा ये। वो कैसे होगा, जो पॉजिटिव चार्ज है उस पर हम कोई बेटर लीविंग ग्रुप यहाँ पर जोड़ देंगे, और बेटर लीविंग ग्रुप के रूप में या तो सी एल हो सकता है, मैंने बताया, या बी आर हो सकता है, या ओ टी एस हो सकता है। जितना बड़े साइज का लीविंग ग्रुप होता है उसकी लीविंग ग्रुप एबिलिटी भी उतनी ही ज़्यादा होती है। तो कोई नेगेटिव, ये पॉजिटिव चार्ज दिया हुआ है, दैट मीन्स कैटायन का कोई Synthon है, तो यहाँ पर एनायन वाला पार्ट हम जोड़ देंगे। यदि हम बात करें नंबर नौ की, तो यहाँ पर एसाइलियम आयन आपको दिखाई दे रहा होगा, आर सी ओ प्लस। ठीक है, इसके synthetic equivalent की बात करें तो वही है, यहाँ पर इस कार्बोनिल कार्बन पर जो कि इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट है कोई लिविंग ग्रुप जोड़ देंगे, जैसे आपने जोड़ दिया C L, R C O C L बन जाएगा, या आप जोड़ सकते हैं यहाँ पर ओ ई टी, ये भी बेटर लिविंग ग्रुप होगा, ओ ई टी यहाँ पर जोड़ देंगे तो प्लस है तो O E T E T O minus, तो ये हो गया एथॉक्साइड आयन। ठीक है, O E T minus ethoxide ion है, ये भी आप जोड़ करके यहाँ पर, यहाँ पर जोड़ करके इसका synthetic equivalent ये बना सकते हो। अगर हम बात करें नंबर दस, जो कि इम्पोर्टेंट है, साइक्लिक कंपाउंड में देखने को मिलता है। यदि इस तरीके का Synthon आपके पास किसी भी बॉन्ड का क्लीवेज करके बन रहा है, जिसमें कोई भी साइक्लिक रिंग है और उसमें कीटोन दे रखा है और उसकी अल्फा कार्बन पर नेगेटिव चार्ज है, तो उसका synthetic equivalent ये होता है, इसे हम बोलते हैं enamine, ene plus amine, enamine. ठीक है, इस वाले को हम क्या बोलेंगे, यदि हम बात कर रहे हैं इस synthetic equivalent की, जो कि इसका बनेगा, इस तरीके कंपाउंड्स का बनता है, उसका नामकरण होता है एनेमीन।
एनेमीन से मतलब है ईन प्लस एमीन, इसकी वजह से तो ईन आ गया डबल बॉन्ड की वजह से, और ये एमिनो ग्रुप की वजह से एमीन आ गया, ये बनता है। अब देखिए यहाँ पर आपको दो न्यूक्लियोफिलिक साइट दे रखी होंगी, एक तो होती है हमारी कार्बन, क्योंकि कार्बन जैसे नाइट्रोजन के पास ये लोन पेयर होते हैं तो इन लोन पेयर की वजह से ये इलेक्ट्रॉन आते हैं इधर इस तरफ। तो जब इस तरफ आते हैं तो एक तो न्यूक्लियोफिलिक साइट नाइट्रोजन पर लोन पेयर होने की वजह से नाइट्रोजन भी होती है और कार्बन भी होती है। Carbon is more nucleophilic here than nitrogen, क्योंकि नाइट्रोजन में इलेक्ट्रॉन देने की टेंडेंसी कार्बन के कंपैरिजन में नाइट्रोजन की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ज़्यादा है, कार्बन की कम है, तो नाइट्रोजन में इलेक्ट्रॉन लूज करने की जो टेंडेंसी होती है वो कम होती है, इसलिए नाइट्रोजन की न्यूक्लियोफिलिसिटी इस एनेमीन में कार्बन के कंपैरिजन में कम होती है। यदि यहाँ पर इसको न्यूक्लियोफाइल की तरह बिहेव करके कहीं अटैक करना है तो कार्बन साइड से अटैक होता है, नाइट्रोजन साइड से अटैक नहीं होता है। इसलिए ऐसे कंपाउंड्स में आपको ध्यान रखना है, यदि किसी बॉन्ड का क्लीवेज करने पर आपको इस तरीके का Synthon ऑब्टेन हो रहा है, साइक्लिक है, कार्बोनिल कार्बन है, उसके अल्फा कार्बन पर नेगेटिव है, तो आपको synthetic equivalent के रूप में कोई एनेमीन बनानी है। ठीक है, नेक्स्ट हम एग्जांपल देखते हैं इलेवन टाइप का। इलेवन टाइप के जब हम एग्जांपल की बात करते हैं तो यदि इस तरीके का आपका कोई भी एल्काइन आपको ऑब्टेन हो रहा है तो यहाँ पर कोई भी मेटल आप जोड़ देंगे, जैसे जनरली सोडियम जोड़ करके इसका synthetic equivalent हम यहाँ बना सकते हैं। यदि हम बात करें इस तरीके के एसाइलियम आयन से अगले, that means carbonyl carbon से अगले कार्बन पर यदि पॉजिटिव चार्ज है तो यहाँ इसका synthetic equivalent हम कोई भी बेटर लीविंग ग्रुप जोड़ करके लीविंग ग्रुप के रूप में हम क्लोरीन, ब्रोमीन, आयोडीन का यूज कर सकते हैं। फ्लोरीन को बेटर लीविंग ग्रुप हम इसलिए नहीं मानते हैं क्योंकि फ्लोरीन का साइज छोटा होता है, कार्बन के साथ परफेक्टली ओवरलैपिंग हो जाती है, बॉन्ड उतना वीक बनता नहीं है जितना सी एल, बी आर और आई के साथ बनता है, इसलिए लीविंग ग्रुप एबिलिटी फ्लोरीन में, इलेक्ट्रोनेगेटिविटी भी फ्लोरीन की ज़्यादा होती है, इस वजह से लीविंग ग्रुप एबिलिटी फ्लोरीन की अन्य हेलोजन के कंपैरिजन में सबसे कम होती है। लास्ट हम बात करें थर्टीन टाइप के Synthon की, यदि इस तरीके का Synthon हमारा डिस्कनेक्शन के थ्रू ऑब्टेन हो रहा है, ठीक है, तो उसका synthetic equivalent के रूप में हम यहाँ कोई भी लीविंग ग्रुप जोड़ सकते हैं। लीविंग ग्रुप के रूप में मैंने आपको बताया, या तो हम जोड़ सकते हैं ओ ई टी भी जोड़ सकते हैं, सी एल भी जोड़ सकते हैं और इसका synthetic equivalent हम बना सकते हैं। तो ये बात हुई हमारे कुछ Synthon जो कॉमन हमको देखने को मिलते हैं जब भी हम बॉन्ड का क्लीवेज करते हैं। ये तेरह एग्जाम्पल्स मैंने आपको बताए और उनके synthetic equivalent की क्या-क्या पॉसिबिलिटी होती है वो आप देख सकते हैं। तो सीधी सी बात यह निकल के आती है कि जहाँ पर कुछ स्पेशल कंपाउंड जैसे एनजीपी ऑपरेट होकर के एपॉक्साइड बन रहा है, या एनेमीन हम फॉर्म कर रहे हैं, या ऑर्गेनोमेटेलिक कंपाउंड हम बना रहे हैं, वहाँ पर हमें विशेष तौर से ध्यान रखना होता है। अब मैं यहाँ कुछ एक एग्जांपल जैसे आपको सॉल्व करके बताता हूँ कि मान लीजिए ये आपका कोई टारगेट मॉलिक्यूल है जिसको आप सिंथेसाइज करना चाहते हो, और जिस मॉलिक्यूल को हम सिंथेसाइज करना चाहते हैं उसे हम टारगेट मॉलिक्यूल बोलते हैं। और इस टारगेट मॉलिक्यूल मॉलिक्यूल को अब रेडिली अवेलेबल स्टार्टिंग मटेरियल में कन्वर्ट करना ही हमारा डिस्कनेक्शन कहलाता है। दैट मीन्स ये टारगेट मॉलिक्यूल किससे सिंथेसाइज हो सकता है, किस किस के बीच में अब रिएक्शन हम कराएँ जिससे बन सके, वेल नोन रिएक्शन हो, उसके लिए हमें स्टार्टिंग मटेरियल चाहिए और वो स्टार्टिंग मटेरियल हम किससे ऑब्टेन कर सकते हैं, डिस्कनेक्शन से। तो देखिए यहाँ पर मैंने इस बॉन्ड को तोड़ा है, ये आपको दिखाई दे रहा होगा कर कर्व वाली जो लाइन है, इस बॉन्ड को जब हम तोड़ेंगे तो आपको पता है इधर पॉजिटिव आएगा और इधर नेगेटिव आएगा, तो इधर मैंने नेगेटिव बना दिया और इधर मैंने पॉजिटिव बना दिया। ये दोनों हो गए हमारे क्या, Synthon. इस टारगेट मॉलिक्यूल के ये क्या हो गए, Synthon हो गए। ये कैट, ये सॉरी कैटायन है और ये एनायन है। उसके बाद इनके synthetic equivalent मैंने अभी आपको बताए थे कि इस वाले का synthetic equivalent क्या हो सकता है, अभी मैंने बताया था, चर्चा की थी। और इस वाले का synthetic equivalent यहाँ पर हम कोई लिविंग ग्रुप जोड़ सकते हैं, ठीक है। और इसका synthetic equivalent जैसे मैंने अभी आपको बताया था, आप देख सकते हैं ऊपर ये वाली जो चीज़ थी कि इस ऐसा यदि हमको मिल रहा है तो उसका synthetic equivalent क्या होता है, यदि ये Synthon ऑब्टेन हो रहा है तो ऐसा ऑब्टेन हुआ है वहाँ, तो ये लिख दिया है मैंने। और यदि हम बात कर रहे हैं दूसरी तरफ जहाँ पर हमको कैटायन ऑब्टेन हो रहा है, तो देखिए इस वाले कैटायन की जब हमने बात की है तो इस वाले कैटायन पर हम कोई बेटर लिविंग ग्रुप यहाँ पर जोड़ सकते हैं, जो मैंने ऊपर यहाँ से आपसे चर्चा की है, वहाँ से आप बेटर लिविंग ग्रुप जोड़कर। अब ये रिएक्शन यदि हम इसका सिंथेसिस लिखना चाहें तो देखिए सिंथेसिस किस तरीके से इसका हो सकता है। यदि हम उसकी बात करें तो ये इन दोनों के बीच में जब रिएक्शन होगी तो सबसे पहले बेस आएगा। बेस मान लीजिए यहाँ से जब रिएक्शन होगी तो ये मोर न्यूक्लियोफिलिक साइट है, ये इस तरीके से रिएक्शन भी आप करा सकते हो। मैंने अभी बताया कि यहाँ पर नेगेटिव चार्ज आएगा और ये नेगेटिव चार्ज यहाँ कार्बोनिल कार्बन पर रिएक्शन देगा, एस एन टू यही रिएक्शन होगी, इलेक्ट्रॉन इधर जाएँगे और ये इलेक्ट्रॉन इधर आएँगे और सी एल निकल जाएगा बाहर, ठीक है, पहले स्टेप में। उसके बाद होगा यहाँ पर हाइड्रोलाइसिस, और हाइड्रोलाइसिस होकर के ये पार्ट हो जाएगा बाहर और आपका बन जाएगा कार्बोनिल। ऐसे यहाँ पर आपको सोचना होता है कि कोई भी टारगेट मॉलिक्यूल में, मैंने आपको यहाँ पर यह बताया कि मान लीजिए कोई टारगेट मॉलिक्यूल आपका दिया हुआ है और उस टारगेट मॉलिक्यूल में किस तरीके से आप डिस्कनेक्ट उसको कर सकते हो, और डिस्कनेक्ट के बाद आपने ये Synthon बनाए, उनके synthetic equivalent क्या-क्या हो सकते हैं अभी मैंने टेबल में बताए, उनके अकॉर्डिंग हम synthetic equivalent ऑब्टेन कर सकते हैं। इन synthetic equivalent में ये हमारे पास टारगेट मॉलिक्यूल की स्टार्टिंग मटेरियल आ चुके हैं। इन दोनों के बीच में ए और बी, इन दोनों के बीच में वेल नोन रिएक्शन होनी चाहिए और रिएक्शन होने के बाद हमारा टारगेट मॉलिक्यूल बनना चाहिए, तभी हमारा जो डिस्कनेक्शन में जो प्रोसेस हमने काम में लिया है वो प्रोसेस एक वैलिड प्रोसेस होता है। तो आप इस वीडियो में जो मैंने आपको Synthon और synthetic equivalent के एग्जांपल्स बताए हैं बहुत इंपॉर्टेंट है, इनको आप देख लें, समझ लें कि किस किस तरीके से किस Synthon का क्या synthetic equivalent हमको यूज में लेना होता है, क्योंकि आगे जैसे जैसे हम इस पेपर में डेप्थ में जाएँगे इसकी हमें बहुत नीड होती है। इसलिए एक बार इस टेबल को ध्यान से आप देख लें कि कहाँ किस तरीके से हमने किस Synthon का क्या synthetic equivalent हो सकता है। Thank you.